Hi friends, welcome to my channel. आज राजमा की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आप इस तरह से राजमा बनाएंगे तो बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी बनेगा और सबको बहुत ही पसंद आएगा। आप इसको इस तरह ज़रूर बनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले 250 ग्राम राजमा लेंगे। इसको रात भर भिगो दिए थे। आप चाहें तो चार से छः घंटे तक भिगो कर रख सकते हैं। अब इसको बॉईल करेंगे। तो प्रेशर कुकर में इसको डाल देते हैं और इसमें पानी डालेंगे। पानी इतना रहे कि राजमा डूब जाए। इसमें दो तेज़पत्ता, दो बड़ी इलायची, दालचीनी के दो टुकड़े डालेंगे, लौंग चार डालेंगे और हाफ टी स्पून नमक डालेंगे और ढल ढक्कन लगा के इसको गैस पे चढ़ा देते हैं और व्हिसिल आने पे फ्लेम को लो कर देंगे। छः व्हिसिल आएगा तब ऑफ़ कर देंगे। अब कढ़ाई चढ़ा देते हैं। गरम हो गया है, उसमें टू टीस्पून ऑयल डाल देंगे और उसमें बारीक कटा प्याज डालेंगे। चार ये प्याज है, चार को बारीक काट लिए हैं। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। कलर चेंज होने लगा है। राजमा में टमाटर ज़्यादा लगता है, तब इसमें ये तीन टमाटर है, इसका प्यूरी बना लिए हैं, इसको डाल देंगे। इसमें वन टीस्पून हल्दी और हाफ टी स्पून नमक डालेंगे। नमक टेस्ट के अनुसार डालेंगे और इसको चलाते हैं। दोनों को अच्छे से पका लेंगे। इसको ढक देते हैं एक से दो मिनट के लिए। अब खोल के देखते हैं कि प्याज भी गल गया है और पानी भी सूख गया है। इसको अच्छे से भून लेते हैं। अब इसमें टू टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून डालेंगे और इसको अच्छे से मिलाते हुए चलाते हैं और धनिया पाउडर को अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें दो चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। इसको भी अच्छे से भून लेना है। जितना अच्छा से भूनेंगे राजमा उतना अच्छा बनेगा। अब इसमें वन टीस्पून Kashmiri lal mirch और ये भुना जीरा पाउडर एक चम्मच डालेंगे। इसको भी मिला लेते हैं। भुना जीरा से अच्छा टेस्ट आता है। अब राजमा चेक कर लेते हैं, ठंडा हो गया है, अच्छे से ये पक गया है। अब इसमें राजमा को डाल देते हैं और सबको एक बार अच्छे से मिला लेते हैं, मसाला और राजमा।
अब इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे ग्रेवी के लिए, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। अब इसमें लास्ट में Garam masala डालेंगे 2 टीस्पून और इसको चला के इसको ढक देंगे। लो फ्लेम पे 10 मिनट के लिए इसको ढक देते हैं ताकि राजमा और मसाला अच्छे से मिल जाए, दोनों का फ्लेवर आ जाए। 10 मिनट हो गया है, बहुत अच्छा खुशबू आ रहा गया आ रहा है। राजमा रेडी हो गया है। लास्ट में धनिया पत्ता फ्रेश डालेंगे, को बारीक काट लिए हैं और इसको मिला देते हैं। अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब इसको निकालते हैं। बहुत ही अच्छा बन गया है। फ्रेंड्स, आप इस तरह इसको ज़रूर बनाएं। राजमा और चावल सभी बहुत ही पसंद करते हैं। आप इसे रोटी या पराठा के साथ भी ले सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप ज़रूर लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और बेल प्रेस करना नहीं भूलिएगा। Thank you for watching.